जय बाबा की। आज का विषय है, कुछ लोग कहते हैं कि हम ध्यान में बैठते हैं पर हमारा ध्यान नहीं लगता है। जब तक आप ये नहीं समझोगे कि ध्यान है क्या तो वो नहीं घटेगा और ना ही लगेगा। सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि ध्यान लगता क्यों नहीं है। ध्यान लगना ना लगना कोई बड़ी बात नहीं है। जब आप इसको जान जाओगे कि ध्यान में कैसे बैठें और ध्यान कैसे लगता है तो आपका एक ही दिन में और पहली बार में ध्यान लगेगा। मेरा आपसे वादा है, अगर आप इस वीडियो को अच्छी तरह समझेंगे और इसको फॉलो करेंगे तो आपका ध्यान पहले दिन से ही लगेगा और इस वीडियो को देखने के बाद आपका ध्यान हंड्रेड एंड टेन परसेंट ज़रूर लगेगा। लेकिन आप इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखें। सबसे पहले आप एक बात को समझें कि दो तरह के इंसान होते हैं, एक अंधा इंसान होता है और एक वो इंसान है जिसकी आंखें ठीक है। जैसे हमारी आंखें ठीक है तो हम ये देख सकते हैं कि हमारे आसपास दाएं बाएं क्या है। हम ये देख सकते हैं, देखो हमारे सामने एक प्रतिमा है, प्रतिमा को देख के हम जान सकते हैं कि ये गौतम बुद्ध की या किसी महात्मा की प्रतिमा है। ये देख सकते हैं ये क्या लिखा हुआ है, हम हर चीज़ को देख सकते हैं। लेकिन वो इंसान भी होते हैं जिनके पास आंखें नहीं होती हैं, वो फिर भी दे, देख सकते हैं। जैसे अंधे इंसान होते हैं, अंधे इंसानों के पास आंखें नहीं हैं, फिर भी आपने सुना होगा कि अंधे इंसान पैसे गिन लेते हैं और पैसों की पहचान भी उनको होती है। नोट दे के वो पहच-, नोट को बिना देखे वो पहचान सकते हैं। एक अंधा इंसान अपने लिए खाना बना लेता है, कपड़े धो लेता है और नाना प्रकार के अपने कार्य कर लेता है। आजकल अंधे इंसान जॉब भी करते हैं, तो वो कहाँ से देखते हैं? अगर आप इस बात को समझ गए ना कि अंधा इंसान कहाँ से देखता है, तो आपका ध्यान उसी दिन और उसी समय घट जाएगा, ध्यान लग जाएगा। अंधा इंसान देखता है भीतर की आंखों से। देखो, भीतर की आंखें जो हैं वो दिखती नहीं हैं, परंतु देखने की उनमें क्षमता है और इतनी ज़्यादा क्षमता है जो हमारी, जो हमारे स्थूल शरीर की आंखें हैं उससे लाख करोड़ों गुना वो देख सकती हैं। कितना इंटरेस्टिंग टॉपिक है। देखो, भीतर की आंख दिखती नहीं है परंतु वो देख लेती हैं, और जो बाहर की आंखें हैं वो देखती हैं और दिखती भी हैं पर भीतर नहीं देख सकती। लेकिन भीतर की आंख ऐसी है जो भीतर भी देख सकती है और बाहर भी देख सकती है, और उस आंख को जागृत करना बड़ी बड़ी बात नहीं है। कुछ ऊर्जा की और गुरु कृपा की आपको ज़रूरत होती है। तो हम दोबारा से अपने पॉइंट पे चलते हैं कि ध्यान कैसे लगाएं। सबसे पहले आप एक आरामदायक मुद्रा में बैठें, जैसे इस प्रतिमा में भगवान गौतम बुद्ध जी बैठे हुए हैं। आप इसी तरह सीधासन में बैठ जाएं और हाथों को आप सीधा भी रख सकते हैं और इस तरह भी रख सकते हैं जैसे इन्होंने रखे हुए हैं। और उसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको ध्यान लगाना है तो उसके लिए सबसे पहले आप एक मिनट के लिए आंख बंद करके या आँख खोले खोले हुए अपने इस नाक वाले पॉइंट पे आप अपना पूरा कंसंट्रेशन करें। जहाँ पे आपका नाक है, आप पूरा शरीर का कंसंट्रेशन वहाँ पे ले जाएं और धीरे धीरे आप अपनी आंखें बंद कर लें। आंखें बंद करने के बाद आप अनुभव करें कि आपके नाक से सांस आ रहा है भीतर और जा रहा है, सांस आ रहा है अंदर और सांस भीतर से होके बाहर जा रहा है। तो आप इस, आपको इस प्रणाली पे ही ध्यान लगाना है कि आपके शरीर के भीतर से सांस आ रहा है और जा रहा है, आ रहा है, जा रहा है। देखो, हमें शरीर, हमें ध्यान में करना क्या है, हमें अपने भीतर उतरना है, क्योंकि भीतर ही सब कुछ है, बाहर कुछ नहीं है। बाहर का जो है वो सब नश्वर है। तो भीतर जाने के लिए ये द्वार हैं और ये खुले हुए हैं। यहाँ इस नाक पे ईड़ा नाड़ी है और इस नाक पे पिंगला नाड़ी है। तो इन दोनों नाड़ियों के जरिए हमें अपने शरीर के भीतर प्रवेश करना है। तो आप अब एक मिनट के लिए आप अपने नाक के बाहरी हिस्से पे ध्यान रखें और धीरे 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 ध्यान में जाने के लिए जो आपके नाक से सांस अंदर आ रहा है ना और जा रहा है, उसको धीरे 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 आप अपने अपने ध्यान को, अपने कंसंट्रेशन को, अपने फोकस को और अपनी एकाग्रता को, जो आपकी एकाग्रता इस समय नाक पे है ना, आप उसको धीरे धीरे सांसों को, जैसे आप सांस अंदर लेंगे और बाहर छोड़ेंगे, अंदर लेंगे फिर बाहर छोड़ेंगे, फिर अंदर लेंगे फिर बाहर छोड़ेंगे, तो आप सांस को थोड़ा सा गहरा ले जाएं और नाभि तक लेके जाएं अपने सांस को। जब आपका सांस नाभि तक आ जाएगा तो आपको क्या करना है, सबसे पहले देखो, हमारी जो नाभि होती है ना, हमारी जो नाभि है, नाभि से नीचे लिंग और गुद्दा का जो स्थान है वहाँ पे मूलाधार चक्र है, यहाँ पे मूलाधार चक्र होता है। तो आपको अपने एकाग्रता को यहाँ ले जाना है और उस जगह पे आंख बंद करते हुए आपको वहाँ पे फोकस करना है कि हमारे लिंग और गुद्दा के बीच में एक चक्कर है जिसको मूलाधार बोलते हैं। आपको सिर्फ उसका एहसास करना है। एहसास ना हो कोई दिक्कत नहीं है, एक दिन में नहीं होता, घबराने का विषय नहीं है। एहसास नहीं हो रहा है, ये नहीं हो रहा है, वो नहीं हो रहा, आपको सिर्फ ध्यान लगाना है। आपका बेसिक ये है ध्यान लगाना, आपको अभी चक्रों के बारे में नहीं जानना है। और उसके बाद स्वाधिष्ठान चक्र होता है जो हमारे नाभि से चार आंगुल नीचे होता है। आपको यहाँ पे कंसंट्रेशन करना है। आपको पेट का जो निचला हिस्सा है नाभि से थोड़ा सा नीचे, आपको अपने ध्यान को वहाँ ले जाना है। ध्यान को ले जाके वहाँ एहसास करना है कि हमारे शरीर का ये हिस्सा है। आपको अपने सांस को वहाँ तक ले जाना है, फिर बाहर छोड़ देना है। नाभि से चार अंगुल नीचे तक आपको अपने सांस को अंदर खींचना है, फिर छोड़ देना है, फिर खींचना है, फिर छोड़ देना है। उसके बाद आता है मणिपुर चक्र। ये आपके बिल्कुल ना नाभि चक्र जो रहता है वहाँ पे होता है, मणिपुर चक्र में। मणिपुर चक्र आपकी नाभि में होता है। तो अब की बार आपको तीसरी बार में क्या करना है, अपने सांसों को आपको एक मिनट, आपको सांस जो लेने हैं ना वो सबसे पहले मूलाधार तक लेने हैं, फिर छोड़ देने हैं, फिर लेने हैं, फिर छोड़ देने हैं। फिर थोड़ी सी देर के बाद आपको स्वाधिष्ठान तक सांस लेने हैं, फिर छोड़ देने हैं, फिर लेने हैं, फिर छोड़ देने हैं, फिर लेने हैं, फिर छोड़ देने हैं। तीसरी बार में आपको सांस लेना है मणिपुर चक्र तक। सांस सांस कहाँ तक अंदर जाएगा ये आप डिसाइड कर सकते हैं। मणिपुर तक चक्कर तक सांस लेना है, फिर छोड़ देना है, फिर लेना है, फिर छोड़ना है। धीरे करना है, जल्दबाजी नहीं। उसके बाद आपको आ जाना है अनाहत चक्कर में। आपको क्या करना है, ये आपका सॉरी ये आपका अनाहत चक्कर है, हृदय के बीच, बिल्कुल बीचों बीच। इस पे आपको क्या करना है, इस पे भी आपको वही प्रतिक्रिया करनी है। आपको नाकों से सांस हृदय तक ले जाना है, फिर छोड़ देना है, फिर फिर आपको सांस लेना है नाक से और हृदय तक ले जाना है, फिर छोड़ देना है, फिर सांस लेना है, उसको हृदय तक ले जाना है, फिर छोड़ देना है। तो आपको बार बार यही प्रतिक्रिया करनी है। नाकों से सांस लेना है, आंख बंद करते हुए ही हृदय तक ले जाना है, फिर छोड़ देना है। इसके बाद आप नेक्स्ट स्टेज पे आ जाओ। फिर आ जाना है आपको विशुद्ध चक्र में, ये आपके गले में होता है। विशुद्ध चक्र में भी आपको ऐसे ही करना है, बिल्कुल सेम प्रोसीजर है, कोई भी चेंजिंग नहीं है। नाकों से सांस थोड़ा सा थोड़ा सा सांस लेना है नाकों से और उसको कंठ तक ले जाना है, फिर छोड़ देना है। फिर सांस लेना है कंठ, नाक से कंठ तक ले जाना है, फिर छोड़ देना है, ले जाना है, छोड़ देना है। ऐसा ऐसा जब आप करोगे ना तो आपका क्या है, सारा ध्यान भीतर रहेगा। एक बात और है, कुछ लोग कहते हैं कि हम ध्यान में बैठ जाते हैं परंतु हमारा ना माइंड, जो हमारा दिमाग है वो दाएं बाएं घूमता रहता है, उसमें विचार आते रहते हैं। तो जब आप अपने आप को ना व्यस्त कर दोगे, अपने भीतर व्यस्त कर दोगे, तो इस समय जब ये आप प्रतिक्रिया करोगे ना, ये क्रिया जब आप करोगे ना, तो उस टाइम आपका माइंड नहीं भटकेगा, दिमाग इधर उधर जाएगा नहीं, क्योंकि वो आपने बिजी कर दिया, उसको व्यस्त कर दिया। फिर उसके बाद आता है आज्ञा चक्कर। आज्ञा चक्कर में भी ये आपका जो त्रिनेत्र होता है, जहाँ पे आप तिलक लगाते हैं ना, यहाँ पे आपका आज्ञा चक्कर होता है। आज्ञा चक्कर में भी आपको ऐसा ही करना है, सांस लेना है और थोड़ा सा सांस धीरे धीरे उसको कम करना है, सांस की गति को कम करना है, सांस लेना है, छोड़ देना है, लेना है, छोड़ देना है, लेना है, छोड़ देना है, बिल्कुल धीरे धीरे। जब आप नीचे से है ना ये करते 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 ऊपर आ जाओगे तो धीरे धीरे आपका सांस छोटा हो जाएगा। सांस जो पहले हम लेते हैं ना वो लंबे होते हैं, उनकी उनकी स्पीड ज़्यादा होती है। फिर जब आप ध्यान में बैठोगे तो धीरे धीरे वो कम हो जाएंगे, छोटे हो जाते हैं। फिर ऐसे ही आप फिर आज्ञा के बाद, वैसे आप यहाँ तक ही रुके हैं अभी, क्योंकि सहस्त्रार में जाने के बाद अगर आप बिगर गुरु के सहस्त्रार में जाएंगे तो कुछ गड़बड़ हो सकती है। तो आप आज्ञा में ही आए, आप आज्ञा में आए। आज्ञा में आने की पहचान ये होती है कि आपके सांस की जो गति होती है ना, उसका जो रेशो होता है वो थोड़ा हो जाता है और सांस आपके ना ठंडे हो जाएंगे। तो ये क्रिया करने में लगभग आपको पाँच मिनट लगेंगे। आपको थोड़े से सांस लेने हैं, छोड़ देने हैं, लेने हैं, छोड़ देने हैं, लेने हैं, छोड़ देने हैं, लेने हैं, छोड़ देने हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, जब ये आपका सारा प्रोसीजर पूरा हो जाएगा तो आपको अपनी आंखें बंद करे हुए, आंखें बंद ही रखनी है और आपको इस स्टेज पे रहना है भाई। इस स्टेज पे रहने के लिए आपको क्या करना है, आपको ये जो आँख है दोनों, आपके जो नाक है, आपके दोनों जो कान हैं, आपकी जो ये इंद्रियां हैं सारी, जितनी भी ग्यारह इंद्रियां होती हैं, नौ इंद्रियां होती हैं, जितनी भी आपकी इंद्रियां है ना, हर चीज़ को आपको यहाँ पे, सॉरी, यहाँ पे रखना है। और आँखों को, आँखों, बंद आँखों से आपको अपने आज्ञा चक्र की तरफ ही देखना है। यहाँ पे आप, आपको अपने पूरे कंसंट्रेशन को यहीं पे रखना है। जब आप इसको अभ्यास को करोगे ना तो शुरू में ना आपको थोड़ा सा ना सिर में हेडेक होगी, थोड़ा सा दर्द महसूस होएगा, लेकिन जब आपको इसको हफ्ता दस दिन हो जाएंगे तो आपको ये दर्द ना धीरे धीरे कम हो जाएगा और आपको अनुभव नहीं होएगा दर्द। और उसके बाद आप अपने भीतर बैठ सकते हैं। ये बहुत प्राचीन विधि है जो मेरे गुरुदेव ने मुझे बताई है और मुझे सिखाई है। आज मैं ये आपको बता रहा हूँ, तो आप इसको करें, आपको ध्यान का बहुत अच्छा अनुभव होगा, आपका ध्यान भी लगेगा। और जिनके सबसे ज़्यादा जिनके साथ ये समस्या रहती है, भाई हम ध्यान में बैठते हैं पर हमारा ध्यान नहीं लगता है, हमारे भीतर विचार आते रहते हैं, तो जब आप आंख बंद करके अपने आप को व्यस्त कर दोगे, आप एक सिस्टम में आ जाओगे, आप एक डिसिप्लिन में आ जाओगे, आप एक नियम में आ जाओगे और अपने आप को जब आप व्यस्त कर दोगे ना, तो आपका ध्यान लगेगा हंड्रेड एंड टेन परसेंट। यही विधि है जिसको सब करते हैं, तो आप भी इस विधि को करो, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। यही आज के लिए इतना ही। आप सबको प्रणाम।